नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बने रहने के लिए। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं क्लास 12th का मैथ्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि आपके बोर्ड में इसी में से पूछेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लेना ताकि आपको क्वेश्चन ये याद हो जाए। और एक और बात मैं आपको बता दूं, जो कि मैं हमेशा बोलता हूं कि इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर पर डेली आपको वीडियो मिलते रहेगा। तो दोस्तों चलिए बिना टाइम गवाए मैं आपको क्वेश्चन बता दूं। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा 11 से, ये सेट 4 का है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन आज का 11 नंबर क्वेश्चन है, sine into sine inverse x plus cos inverse x equal to होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा 1, यानी कि ए नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए ये 2012 के ए में क्वेश्चन पूछा है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है cos inverse cos 7 pi by 6 क्या होता है। तो दोस्तों कितना लड़का होता है कॉस इनवर्स से कॉस कटा देते हैं, 7 पाई बाई 6 लिख देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इस देखा जाता है कि कॉस का डोमेन कितना होता है और उसके बीच में आता है कि नहीं। कॉस का डोमेन 0 से पाई होता है, ठीक है ना। तो उसके बीच में जो मान आएगा तभी हम इसको बना पाएंगे, ठीक है ना। तो 12 का सही आंसर क्या हो जाएगा? 12 का सही आंसर आपका हो जाएगा 5 पाई बाई 6, ठीक है ना। ये क्वेश्चन देख लीजिए, 9 और 13 में पूछ चुका है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन है sine inverse sine 2 pi by 3, sine inverse sine 2 pi by 3, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका भी आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर पाई बाई 3, क्योंकि इसका जो डोमेन होता है कितना होता है, -पाई बाई 2 से पाई बाई 2, ठीक है ना। तो अगला ये देखिए 2013 में ये पूछा है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है tan inverse √3 minus cot inverse minus √3 का मान क्या होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका भी सही आंसर होगा आपका डी नंबर -पाई बाई 3, ठीक है ना। ये भी क्वेश्चन 2015 में पूछ चुका है। अगला क्वेश्चन है the principal value of sine inverse √3 by 2। तो √3 बाई 2 कितना का मान होता है? साइन 60 का मान होता है, यानी कि पाई बाई 3, पाई बाई 3 होगा ना। तो पाई बाई 3, तो साइन से साइन इनवर्स कट जाएगा, तो क्या बचेगा? तो बचेगा हमारा पाई बाई 3, ठीक है ना। तो पाई बाई 3 यानी कि साइन 60 का मान होता है, तो डी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ये भी आपके 15 में पूछा है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है tan inverse x equal to होता है। दोस्तों tan inverse x equal to cot inverse 1 by x होता है, यानी कि सी नंबर आपका आंसर होगा। कितना लड़का 1 बाई कॉट इनवर्स एक्स लिख देते हैं, इसका उल्टा हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स, लेकिन इनवर्स में ऐसा नहीं होता है, कॉट इनवर्स 1 बाई एक्स होता है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन है cos inverse 1 minus x square बटे 1 प्लस एक्स स्क्वायर, ये किसका फार्मूला है? तो ये किसका फार्मूला हो जाएगा? ये आपका 2 टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला हो जाएगा, ठीक है ना, 2 टेन इनवर्स एक्स का, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। अगला क्वेश्चन है देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है the principal value of the cos inverse √3/2। तो कॉस √3/2 कितना का मान होता है, कॉस कितना का मान होता है, कॉस 30 का, यानी कि पाई बाई 6, पाई बाई 6। तो कॉस इनवर्स से कॉस कटेगा तो पाई बाई 6 बचेगा, यानी कि ए नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। ये आपका क्वेश्चन 2017 में पूछा है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the principal value of the cos inverse 2 is, तो कॉस इनवर्स 2 यानी कि कॉस पाई बाई 6 यानी कि कॉसेक 30 का मान हो जाएगा 2, ठीक है ना। तो कटेगा कॉसेक इनवर्स से कॉसेक इनवर्स तो पाई बाई 6 बचेगा, यानी कि बी नंबर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन है the principal value of cos inverse -1/√2। तो दोस्तों आपको मालूम होगा कि कॉस का डोमेन माइनस में नहीं होता है, 0 से पाई के बीच में होता है, तो लेकिन यहाँ पर तो माइनस हो गया। तो हम क्या करेंगे, कॉस इनवर्स माइनस एक्स का फार्मूला होता है pi minus cos inverse x, तो pi minus cos inverse x यानी कि 1/√2, तो 1/π/3 का मान होता है, तो हम जोड़ेंगे तो पाई बाई 6 आएगा, ठीक है ना, पाई बाई 6 आएगा ना। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, पाई बाई 6, तो पाई बाई 3 पाई बाई 4 आएगा, ठीक है ना। पाई माइनस पाई बाई कितना हो जाएगा, pi plus pi minus pi by 3 4, तो कितना हो जाएगा 3 पाई बाई 4, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन है the principal value of sine inverse -1/2, तो इसका माइनस में होता है, ये तो हो जाएगा, ठीक है ना, इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है the principal value of cos inverse -1/2, अब -1/2 आ गया, तो इसका हम क्या आंसर देंगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा आप ही सोच कर बताइएगा, ठीक है ना। Cos pi minus cos inverse 1/2 यानी कि pi minus cos pi by cos inverse pi by 3, यानी कि आपका कॉस इनवर्स कट कटेगा तो पाई माइनस पाई बाई 3 यानी कि 2 पाई बाई 3 बचेगा, ठीक है ना। बी नंबर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the principal value of tan inverse minus √3, tan inverse minus √3, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर अब हो जाएगा माइनस पाई बाई 3, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन है the principal value of cot inverse 1, cot inverse 1 का प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगा, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका आपका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है ना, 3 पाई बाई 4। अगला क्वेश्चन है the principal value of cosec inverse minus √2 is कितना होगा, तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा माइनस पाई बाई 4, ठीक है ना। तो दोस्तों आज के लिए यहीं तक, नेक्स्ट वाले वीडियो में मैं आपको यहाँ से आगे बताऊंगा। ये दोस्तों सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को आप एक बार में नहीं समझते हैं तो दो बार ज़रूर देखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है ना।